गरीबों की अब सुनने वाला कोई नहीं है भाई, गरीबों की कौन सुनेगा? सरकार सब अपना काम करती है, उनको कैसे पता कि एक बच्चा फॉर्म लगा कितने कितने बड़े मुश्किल से पैसे लगे फॉर्म भरता है, फिर वो तैयारी करता है। जब चाहे डेट आगे खिसका दी, जब चाहे डेट वापस ले ली, जब चाहे समय पहले दे दिया, नॉर्मलाइजेशन कर दिया, जैसे इनकी मर्जी वैसे किया। ये कहीं ना कहीं कितना गलत हो रहा है अपने लोगों के साथ। लश्कर भी तुम्हारा है, सरदार भी तुम्हारा है, तुम सच को झूठ लिख दो, ये अखबार भी तुम्हारा है। इस दौर में विद्यार्थी जाए तो कहाँ जाए, कानून भी तुम्हारा है, दरबार भी तुम्हारा है। जी मैं सही कह रहा हूँ बिल्कुल। जब तुम चाहो भर्ती को रद्द कर सकते हो, जब आप चाहे भर्ती को आगे खिसका सकते हो, जब तुम चाहे डेट को नज़दीक ला सकते हो। आखिर ये चल क्या रहा है मामला, समझ में नहीं आ रहा है। ये पशु परिचर विद्यार्थियों के साथ कितना खिलवाड़ किया जाएगा। एक भर्ती 2024-23 की बात की जाए, 23 के अंदर आई थी और 24 कंप्लीट होने जा रहा है, फिर भी अभी तक उसके अंदर कितनी अग्नि परीक्षा दी जा रही है इन बच्चों के साथ। वास्तव में आज इस वीडियो के अंदर अपन इस बात पर, इस मुद्दे पर चर्चा करने जा रहे हैं कि सरकार ने कैसे खेल बिगाड़ा है। इस वीडियो के अंदर वास्तव में इन विद्यार्थियों के साथ एक बहुत बड़ा अन्याय हुआ है नॉर्मलाइजेशन को लेकर। यह नॉर्मलाइजेशन परिभाषा आज तक किसी भी विद्यार्थी को समझ में नहीं आई है। वीडियो कंप्लीट देखिएगा, स्क्रिप्ट ना कीजिएगा। आज नॉर्मलाइजेशन भी क्या होता है इसके बारे में भी अपन जानकारी लेंगे। प्यारे विद्यार्थियों, पशु परिचर की अगर आप तैयारी कर रहे हो राजस्थान के अंदर और मेरा वीडियो फर्स्ट बार देख रहे हैं तो प्यारे विद्यार्थियों, मैंने पशु परिचर का कंप्लीट कोर्स है वो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रखा है। उसके बाद उस कोर्स से रिलेटेड सारी पीडीएफ, सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस, वो सारे के सारे हमारे Telegram ग्रुप में डाल रखा है, जिसका कोई भी चार्ज नहीं है। अगर मैं कहता हूं कि हम लोग इतना पशु परिचर विद्यार्थियों के लिए कर सकते हैं तो फिर सरकार क्यों नाक में दम करी है, ये हमें समझ में नहीं आ रहा है। प्यारे विद्यार्थियों, अगर आप पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं तो मैं अभी भी कह रहा हूं ये वीडियो और ये यूट्यूब आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि हमने कंप्लीट अ भाग और ब भाग की क्लासें ली हैं। उसके साथ हमने विद्यार्थियों को हैंड रिटन नोट्स भी दिए हैं। आपने भी नहीं लिए हैं अभी तक, तो हम अभी बताएंगे नोट्स कैसे मिलेंगे आपको, वो भी आपको देंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट ही देंगे, जिसका नाम मात्र कैसे शुल्क रहने वाला है। अब मैं बात करूंगा 10 भर्ती परीक्षाओं में नॉर्मलाइजेशन प्रक्रिया अपनाएगा राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। 10 भर्ती प्रक्रियाओं के अंदर, जिसमें आपके पशु परिचर भर्ती सीधी सबसे ऊपर दी है, जिसके अंदर 5934 पदों की संख्या आई। अरे भाई रैम करो, फोर्थ ग्रेड वैकेंसी है।
इस फोर्थ ग्रेड वैकेंसी की अगर आपकी औकात नहीं है तो पहले तो फॉर्म मत निकालो, इसके अंदर योग्यता बढ़ा देते, आप कुछ भी कर देते। आपने 17 लाख विद्यार्थियों को इनवाइट किया है, उसके बाद आप एक दिन में एग्जाम नहीं करवा सकते हो, तो आपके पास इतने भी होना टीचर नहीं है कि आप पेपर का लेवल समान रख सकते हो, स्तर बराबर रख सकते हो। अब इसके अंदर सरकार कह रही है कि हम करेंगे नॉर्मलाइजेशन। मैं प्यारे विद्यार्थियों आज तक कह देता हूं, चाहे वो सेंट्रल लेवल का हो चाहे वो राजस्थान गवर्नमेंट का हो, किसी भी विद्यार्थियों को नॉर्मलाइजेशन की परिभाषा आज तक पता नहीं है। नॉर्मलाइजेशन होता कैसे है, इसके अंदर कौन सा फॉर्मूला लगता है, कैसे नंबर बढ़ते हैं और कैसे घटते हैं। हजारों विद्यार्थियों का दिल टूटा है इसके अंदर। नॉर्मलाइजेशन हुआ सर मेरे तीन नंबर कम हो गए, इसको खुद को पता नहीं भाई कैसे हुए। राजस्थान सरकार कहती है कि मैं मैं का मतलब समझते हो, राजस्थान सरकार कहती है कि मैं आपके एक दिसंबर से लगाकर चार दिसंबर तक पशु परिचर के एग्जाम करवाने जा रही हूं आयोजित। पहली बात तो आप मुखर गए, आप कह रहे थे मैं 2022 में करवा रही हूँ, 22 से अटक गए, फिर आपने कहा कि मैं 24 में करवा दूंगी, 24 में आपने कहा मैं सितंबर में करूंगी, फिर डेट चेंज कर दी, फिर कहा कि मैं नहीं दिसंबर में करवा दूंगी, 15 दिसंबर डेट चेंज की है, फिर अभी एक सप्ताह पहले आपने और डेट चेंज कर दी, नहीं मैं 15 दिसंबर को नहीं मैं तो एक दिसंबर के करूंगी। अरे भाई थे क्या कर रहे हो तुम, सरकार चला रहे हो क्या करो, एक तैयारी करने वाले विद्यार्थियों के साथ क्या बीत रही है। पर प्यारे विद्यार्थियों, इन संघर्षों के साथ हमें, इन कठिनाइयों के साथ, इन चुनौतियों के साथ हमें स्वीकार करना पड़ेगा और लड़ना पड़ेगा। अब करना क्या है, नॉर्मलाइजेशन हो गया तो कोई बात नहीं, पहली बात तो आपके हंड्रेड परसेंट नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन की परिभाषा क्या है, नॉर्मलाइजेशन कैसे होता है, किस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, वो सारी चीज़ें पे भी अपन डिस्कस करेंगे। तो नॉर्मलाइजेशन पशु परिचर के अंदर होगा। तो अब सोचो आपके एक दिन के अंदर यानी कि टोटल ही चार पेपर होंगे आपके, चार पारियों में आपका एग्जाम होगा और इन चार पारियों में जब एग्जाम होगा आपके तो सबका पेपर अलग अलग आएगा। आएगा कि नहीं आएगा, सीधी सी बात बताना। अब सबका पेपर अलग आएगा। मैं बता रहा हूं तीन पेपर के अंदर एक जैसा क्वेश्चन मिला, तीन पेपर के अंदर एक जैसा क्वेश्चन मिला। मान लीजिए पहले पेपर में क्वेश्चन मिला कि रेगिस्तान का जहाज किसे कहते हैं, ऊंट। दूसरे में मिल गया ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है। तीसरे में मिल गया ऊंट किस कुल से आता है। चौथे में मिल गया जो ऊंट बड़ा हो जाता है, अवस्था में हो जाता है, या फिर बूढ़े ऊंट को क्या कहते हैं। अब ये चार क्वेश्चन ऊंट से रिलेटेड ही आए हैं। अब सरकार कह ले कि नहीं बूढ़ा ऊंट को क्या कहते हैं या बड़ा ऊंट को क्या कहते हैं, नॉर्मल सवाल है, पर हम लोगों को नहीं आ रहा है तो हम लोगों के लिए तो हार्ड हो गया, सरकार के लिए नॉर्मल हो गया। अब वो पेपर नॉर्मलाइजेशन करेगी तो कुछ पेपर में ऑटोमेटिकली नंबर का स्तर बढ़ जाएगा और कुछ में घट जाएगा। इसका एक फॉर्मूला होता है।
वो फॉर्मूला न तो आज तक किसी टीचर को समझ में आया, न ही किसी विद्यार्थी को समझ में आया। उस फॉर्मूले का एक ही सॉल्यूशन है, शांति, शांति करके बैठना। इससे अच्छा है कि उस पेपर को अपन इस तरीके से अटेंड करें कि नॉर्मलाइजेशन की हमें ज़रूरत नहीं पड़े कि सरकार आए हुए नंबर में से तो क्या काटेगी, और काटेगी तो उस दिन सबके कटेंगे, हम एक के नहीं कटेंगे। तो प्यारे विद्यार्थियों, नॉर्मलाइजेशन करना कोई बड़ी बात नहीं है, सरकार ने आज नहीं ऐसी कई वैकेंसियों में करता है। बात वहाँ की नहीं है, बात यह है कि ये टेंथ पास वैकेंसी है, फोर्थ ग्रेड वैकेंसी है, ये बेचारे पहली बार दे रहे हैं विद्यार्थी, इनके साथ आप क्या नॉर्मलाइजेशन कर रहे हो? अरे ट्वेल्थ पास टेंथ पास विद्यार्थी नॉर्मलाइजेशन की परिभाषा नहीं समझते, उसको पता नहीं है पेपर कैसे अटेंड करना है, उसको पता नहीं होता है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग भी क्या होती है। वो टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम देकर निकल कर आता है, उसको क्या पता कि माइनस मार्किंग कैसे होती है, पेपर कैसे अटेंड करना है, और आप उसमें भी नॉर्मलाइजेशन दे रहे हो, उसमें आप नेगेटिव मार्किंग दे रहे हो। आपको पशु परिचर चाहिए या फिर वेटनरी डॉक्टर चाहिए, ये बताओ। और जब वेटनरी डॉक्टर ही चाहिए थे आपको तो फिर वेटनरी डॉक्टर की वैकेंसी निकालो, पशु परिचर की क्यों निकाली? और जब पशु परिचर फोर्थ ग्रेड की आपने वैकेंसी निकाल दी है तो पशु परिचर जैसे ही बिहेव करो उनके साथ। पेपर एक होना चाहिए था, माइनस मार्किंग भी नहीं होनी चाहिए थी, नॉर्मलाइजेशन भी नहीं होना चाहिए था। जैसे मन में आया वैसे सरकार ने किया है, कोई बात नहीं, ये अग्नि परीक्षा है, इस दौर से भी गुजर जाएंगे, इतने दौर से गुजरे हैं, क्योंकि राजस्थान में बेरोजगारी चरम सीमा पर है। हर विद्यार्थी चाहता है कि मैं अपने माँ बापों का सपना पूरा कर दूं, मैं अपने ऊपर से बेरोजगारी का कलंक हटा दूं। तो प्यारे विद्यार्थियों, घबराने की आवश्यकता नहीं है, जीता वही है जो जीता है। अब मैं एक ही बात बता देता हूं, कोई बात नहीं, नॉर्मलाइजेशन हो गया तो कोई बात नहीं। नॉर्मलाइजेशन के लिए पेपर को कैसे अटेंड करना है इसके लिए हमने कंप्लीटली वीडियो बना रखा है, वो आप जरूर देखना। मैं यहाँ पर ज़्यादा डिस्कस नहीं कर सकता हूँ। प्यारे विद्यार्थियों, आप फर्स्ट बार मेरे से जुड़े हैं और आप पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान में अन्य कोई सेगमेंट की भी तैयारी कर रहे हैं, स्वागत है आपका। पशु परिचर भर्ती को हम दिसंबर तक छोड़ने वाले नहीं हैं। मैंने अपने हैंड रिटन नोट्स निकाले, उसका मैं लाइव सॉल्यूशन करवा रहा हूँ। मेरा एक ही टारगेट और एक ही उद्देश्य है इस बार, हर घर के अंदर, हर राजस्थान के हर गांव के पशु चिकित्सालय के अंदर एक पशु परिचर मेरा होना चाहिए। ये टारगेट लेकर मैं निकला हूं और आप मान के चले कि विदिन दो महीने हुए मुझे पढ़ाते हुए और दो महीने के अंदर Online Sarthi परिवार का कम से कम नब्बे हजार प्लस विद्यार्थियों का परिवार हुआ है, केवल और केवल कंटेंट और पढ़ाने की शैली और आप लोगों से जुड़ाव के कारण। तो देर किस बात की है, अभी आप चैनल को ज्वाइन कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं कह रहा हूँ पशु परिचर दिसंबर तक आपको छोड़ने वाला नहीं हूँ, चाहे वो हैंड रिटन नोट्स के मामले में हो, चाहे पढ़ाई के मामले में हो, चाहे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के मामले में हो, चाहे हमें नोट्स बनाकर देना पड़े, चाहे थ्योरी की क्लास से लगाना पड़े, चाहे आपका मेगा टेस्ट लेना पड़े, कोई प्रकार का चार्ज नहीं है। मैं कहता हूं मैं नौकरी दे के रहूंगा, तुम्हारी औकात होनी चाहिए लेने के लिए। अगर है तो आप हमारे Whatsapp के ऊपर अभी मैसेज कीजिएगा।
कि हम पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं सर, आप हमें ग्रुप में ऐड कीजिएगा। जय हिंद साथियों, इस सरकार की सारी चुनौतियां हमें स्वीकार हैं, हम लड़ेंगे, हमें पूरा विश्वास है हम जीतेंगे। आप नॉर्मलाइजेशन करो या ना करो, आप नेगेटिव मार्किंग रखो या ना रखो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हम जुनून के साथ लड़ेंगे, हम जुनून के साथ जीतेंगे। मिलते हैं हम पशु परिचर के इस लाइव प्लेटफॉर्म की क्लासों में। तो देर किस बात की, स्वागत है आप सबका उस क्लास में। ऑफलाइन में सिलेक्शन देने के बाद अब ऑनलाइन की बारी है। इस बार हम पशु परिचर परीक्षा पर बहुत भारी हैं। मैं हैंड रिटन नोट सॉल्यूशन के लिए तैयार हूं, आपकी क्या तैयारी है? अब कुर्सी लेकर बैठ जाओ, किसी के बेखावे में मत आओ। हमारे नोट्स और कलम को कर लो तैयार, क्योंकि अब लाइव सॉल्यूशन होगा धुआंधार। इस बार एडी चोटी का जोर लगाना है, पशु परिचर परीक्षा की छाती में झंडा गाड़ना है। अगर कोई सब्जेक्ट एक्सपर्ट टीचर आपको एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, पूरे पांच बार उनके हैंड रिटन नोट्स आपको पढ़ा दे तो आपको सिलेक्शन से कोई रोक सकता है क्या? अभी ज्यादा मैटर पढ़ने से नहीं, सिलेक्टेड मैटर पढ़ने से सिलेक्शन होता है। अभी तक आपने हमारे नोट्स ऑर्डर नहीं किए तो कर लीजिएगा, क्योंकि इस बुक का लाइव सॉल्यूशन 15 जून से हो रहा है और दिसंबर तक इसके धुएं उठेंगे मार्केट के अंदर, दिसंबर तक।